दिल्ली आबकारी नीति मामले को लेकर प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने बीआरएस नेता k kavitha को 15 सितंबर को तलब किया है। अधिकारियों ने गुरुवार को इस संबंध में जानकारी दी। बता दें कि तेलंगाना विधान परिषद के सदस्य k kavitha से इस मामले में पिछले साल दिसंबर में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने भी पूछताछ की थी। दरअसल ईडी ने आरोप लगाया है कि k kavitha आपके संचार प्रभारी विजय नायर के संपर्क में थी, जिन्होंने नीति निर्माण और कार्यान्वयन के समय शराब व्यवसायियों और राजनेताओं से मुलाकात की थी। इसके साथ ही ईडी ने बताया है कि विजय नायर ने साउथ ग्रुप नामक एक ग्रुप से कम से कम 100 करोड़ रुपए की रिश्वत प्राप्त की है। गौरतलब है कि विजय नायर को बीते साल सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। आपको बता दें कि ईडी ने इससे पहले बीते मार्च के महीने में तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की बेटी k kavitha से पूछताछ की थी। एक सूत्र के मुताबिक एक दर्जन से ज्यादा लोगों को भी इस मामले में तलब किया गया है, जो इस कथित घोटाले में नगद लेन देन करने में शामिल थे। आपको बता दें कि ईडी ने इस मामले में अब तक पांच आरोप पत्र दाखिल किए हैं। ईडी ने पिछले साल मामले में अपना पहला आरोप पत्र दायर किया था। एजेंसी के द्वारा कहा गया था कि दिल्ली के उपराज्यपाल की सिफारिश पर दर्ज किए गए सीबीआई मामले का संज्ञान लेने के बाद एफआईआर दर्ज करने के बाद उसने अब तक इस मामले में लगभग 200 तलाशी अभियान चलाए हैं। आपको बता दें कि इस मामले में दिल्ली के जोरबाग स्थित शराब वितरक इंडो स्पिरिट ग्रुप के प्रबंधक निदेशक समीर महेंद्रू की गिरफ्तारी के बाद बीते साल अक्टूबर में ईडी ने दिल्ली और पंजाब में लगभग तीन दर्जन स्थानों पर छापेमारी की थी। आपको बता दें कि इस मामले के सामने आने के बाद बीजेपी ने लगातार आम आदमी पार्टी पर निशाना भी साधा है और लगातार शराब घोटाले मामले को लेकर बीजेपी आम आदमी पार्टी पर निशाना साध ही रही है। तो आपको बता दें कि दिल्ली आबकारी नीति मामले को लेकर ईडी ने बीआरएस नेता k kavitha को 15 सितंबर को तलब किया है और इस दौरान उनसे कई बड़े सवाल पूछे जा सकते हैं।